himachal के पूर्व मुख्यमंत्री Jairam Thakur हमारे साथ मौजूद हैं, दिल्ली दौरे पर पहुंचे हैं। PM मोदी से उन्होंने मुलाकात करी है, राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा से मुलाकात करी है। क्या-क्या मुलाकात के पहलू हैं, इनसे बात करेंगे। सर, आज पीएम मोदी से आप लोगों ने मुलाकात की है, जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं नड्डा जी, उनसे भी आपने मुलाकात की है। सर,
प्रधानमंत्री जी से चुनाव के परिणाम आने के पश्चात ये पहली बार मिलना हुआ है, शिष्टाचार की भेंट थी। और himachal प्रदेश के चुनाव में प्रधानमंत्री जी का एक बहुत बड़ा आ, सहयोग रहा, हमको कैंपेन किया उनने और निश्चित रूप से himachal प्रदेश की जनता ने जो है उनके कार्यक्रम में बढ़ चढ़ करके हिस्सा भी लिया। जहाँ तक आज की मुलाकात है तो पूरे हमारे himachal प्रदेश में चुनाव के परिणाम जिस प्रकार से आए हैं उसमें क्या सारी चीज़ों को लेकर के कैसे रहा, इन सारी बातों को लेकर के भी चर्चा हुई। और मुझे इस बात की खुशी है कि प्रधानमंत्री जी ने कहा कि himachal प्रदेश के लिए केंद्र से जो मदद जिस रूप में हम मुहैया करा सकते हैं केंद्र सरकार की ओर से, उसको निश्चित रूप से जारी रखेंगे और वो बढ़ चढ़ करके उसमें मदद करते रहेंगे himachal के लोगों के लिए और himachal के विकास में किसी प्रकार की बाधा नहीं आने देंगे। और मैं भी ये कहना चाह रहा हूँ कि हम भी पूरी डेडिकेशन के साथ himachal प्रदेश में काम करते रहेंगे। सत्ता पक्ष में रहते हुए भी हमने himachal के हितों की रक्षा की है, himachal के हितों के लिए काम किया है और अब विपक्ष में रहते हुए सरकार अगर himachal के हितों की बात करेगी, निर्णय ऐसे लेगी जिसमें himachal प्रदेश की जनता का हित हो, तो हम भी सहयोग करेंगे। लेकिन जनविरोधी निर्णय अगर करेंगे तो निश्चित रूप से उसका विरोध करेंगे और डट करके करेंगे, विधानसभा के अंदर भी करेंगे और विधानसभा के बाहर भी करेंगे।
सर, आपकी सरकार थी, आप मुख्यमंत्री थे, काफ़ी आपने मेहनत करी हाटी समुदाय के लोगों के लिए, चाहे गृह मंत्री से बात करें, पीएम मोदी से मुलाकात की, अब लोकसभा में वो बिल पास हो गया है। सर, किस तरीके से आप देखते हैं सर इस बिल को?
मैं तो एक तो आदरणीय प्रधानमंत्री जी का और गृह मंत्री जी का हृदय से आभार व्यक्त करता हूं कि जो एक कम एक कम्युनिटी, हमारी हाटी कम्युनिटी के लिए जो ट्राइबल का दर्जा देने की बात थी, वो लंबे समय से चला हुआ था, सिक्सटीज़ से चला था, नाइनटीन सिक्सटीज़ का इशू था वो, और अब जा कर के उसका समाधान हुआ है। और विधानसभा के चुनाव से पहले भी इस संदर्भ में बातचीत हुई थी। आदरणीय गृह मंत्री जी himachal प्रदेश आए तो उन्होंने बात कही भी थी। परिणाम चाहे जो भी हुआ है himachal प्रदेश के इन विधानसभा चुनावों में, लेकिन फिर भी एक कमिटमेंट, होनेस्ट कमिटमेंट हमारी थी हाटी कम्युनिटी के लिए, और उस कमिटमेंट को देखते हुए जो प्रश्न खड़े किए जा रहे थे कि अभी बिल पारित नहीं हुआ लोकसभा में, राज्यसभा में, वो बिल पारित हो गया और वो कानून का रूप लेकर के आने वाले समय में हाटी कम्युनिटी के लोगों के लिए एक बहुत बड़ा हर्ष का और खुशी का विषय होगा जब उनको एक बहुत बड़ा उसका लाभ मिलेगा ट्राइबल का दर्जा होने के पश्चात। तो मैं केंद्रीय गृह मंत्री जी का, प्रधानमंत्री जी का हृदय से आभार व्यक्त करता हूँ और राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा जी का भी। और इसमें हमको निश्चित रूप से बहुत बड़ी मदद himachal प्रदेश के उन क्षेत्र के लोगों के लिए मिली है।
सर, himachal में कांग्रेस की सरकार बन चुकी है, मुख्यमंत्री चेहरे को लेकर काफ़ी ज़्यादा घमासान देखने को मिला था himachal में, अभी तक कैबिनेट का जो गठन नहीं हुआ है, किस तरीके से देखते हैं सर आप उसको?
देखिए, मुझे उसमें कुछ ज़्यादा नहीं कहना, मैं एक बार नहीं बार बार इस बारे में कह चुके हैं, बार बार लोग पूछ भी रहे हैं। मंत्रिमंडल का गठन ना होना तो एक बहुत बड़ा एक संदेश जा रहा है कि सब ठीक नहीं है कांग्रेस के अंदर, और ये भी एक संदेश जा रहा है कि कांग्रेस की सरकार में एकजुटता भी नहीं है, अस्थिरता का एक माहौल वर्तमान में केंद्र सर, कांग्रेस की सरकार में खासतौर से जिस प्रकार से है, उसमें वो बातें सारी अब लोगों के जहन में आ गई हैं किस प्रकार से सारी परिस्थितियां वहाँ आने वाले समय में होंगी। मैं सिर्फ इतना ही कहना चाह रहा हूँ इस सारे विषय को लेकर के कि, कि मंत्रिमंडल का विस्तार करना, इसमें ही इतना विलंब लग रहा है, तो आने वाले समय में सरकार में बहुत महत्वपूर्ण निर्णय भी करने होंगे कई चीज़ों को लेकर के, जो कमिटमेंट्स इनने की है, दस कमिटमेंट्स इनने की है, तो उनको पूरा करने में तो मुझे लगता है कि और भी ज़्यादा कठिनाई आएगी।
सर, बीजेपी अब विपक्ष में है सर, विपक्ष का नेता किस तरीके से जानकारी है कि आपको बना सकते हैं, विपक्ष नेता आप बन सकते हैं, उसको लेकर किस तरीके से आप देखते
देखिए, ये सारा हमारा कोई विषय नहीं है, हमारी पार्टी तय करती है, पार्टी की ओर से जो निर्णय होगा उसको स्वीकार करेंगे, सब लोग काम करेंगे, डट कर काम करेंगे।
हैं? बहुत बहुत धन्यवाद सर Khabrain Abhi Tak से बातचीत करने के लिए। तो ये थे himachal के पूर्व मुख्यमंत्री Jairam Thakur, जिन्होंने Khabrain Abhi Tak से खास बातचीत की। कैमरामैन जस्सी के साथ राजा पटेल, दिल्ली, Khabrain Abhi Tak.